अगर मुझे रीपर्चेज करने के लिए कहा जाए तो शायद मैं कर लूँ, ऐसे ये विकल्प हैं फॉर श्योर। अल्ट्रावायलेट रेडिएशन का स्पेक्ट्रम बहुत बड़ा होता है। यूवीए रेडिएशंस ऐसी होती हैं जो कि आपकी स्किन में डीपर पेनिट्रेट कर सकती हैं और आपको स्किन कैंसर जैसी परेशानी से भी रूबरू करा सकती है। यूवीबी ऐसी रेडिएशंस होती हैं जो कि आपकी स्किन की ऊपरी सतह को डार्कन कर देती है, काला कर देती है, जिसको हम टैन कहते हैं। और कुछ रेडिएशंस ऐसी होती हैं जो कि स्क्रीन के माध्यम से, चाहे वो फ़ोन की हो, चाहे वो लैपटॉप की हो, चाहे वो कोई भी रेडिएशंस हो, वो भी आपकी स्किन को परेशान कर सकती है। इसीलिए sunscreen का इस्तेमाल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है हेल्थ बेनिफिट्स के नज़रिए से भी और अदरवाइज़ आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करने के लिए भी। तो अगर आप चाहते हैं कुछ ऐसे विकल्प चूज़ करना जो कि मार्केट में काफ़ी ज़्यादा प्रेवलेंट है at this point of time, मैंने इनको अच्छे ड्यूरेशन के लिए इस्तेमाल किया है और छः नए विकल्प आपके लिए आज लेकर आई हूँ। इनके क्या प्रॉज हैं, क्या कॉन्स हैं, इनकी कंसिस्टेंसी कैसी है, इनका प्राइस क्या है, हर चीज़ मैं डिस्कस करने वाली हूँ। तो अगर आप भी कुछ ऑप्शंस देख रहे हैं तो आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाली है। आइए जानते हैं क्या है ये छः विकल्प और कैसे कैसे मैंने इनको इस्तेमाल किया। Hello to my wonderful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं, खुश हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं और काफ़ी पॉजिटिव हैं। मैंने ये दोनों वीडियोस आपके साथ शेयर किए हैं जहाँ पर और भी ऑप्शंस मैंने शेयर किए हैं। अब इनको भी मैंने यूज़ किया हुआ है तो आप इनको भी चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपने अपनी sunscreen के लेबल को ध्यान से पढ़ा है तो इसमें P A plus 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 certain plus लिखे होते हैं। इसका मतलब होता है कि ये sunscreen आपकी त्वचा को यूवीए रेडिएशन जो कि स्किन कैंसर करती है उससे किस हद तक प्रोटेक्ट कर सकती है। जितने ज़्यादा प्लस उतना ज़्यादा प्रोटेक्शन। यहाँ पर आज जो ऑप्शंस मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो सभी एस पी एफ फिफ्टी हैं, पी ए ट्रिपल प्लस और पी ए फोर प्लस की रेंज में ही हैं। ये केमिकल sunscreens भी हैं, मिनरल sunscreens भी हैं और हाइब्रिड भी हैं, यानी कि दोनों का मिश्रण भी है। इसीलिए आपको बहुत सारे वर्सेटाइल ऑप्शन मिलने वाले हैं। कोई वाटर बेस्ड है, काफ़ी ज़्यादा फ्लू, बहुत ही अच्छी कंसिस्टेंसी है, कुछ क्रीमी टेक्सचर के हैं, कुछ टिंटेड हैं, तो बहुत ही अच्छे विकल्प ये हैं। ये मैं increasing order of their price के हिसाब से आपको दिखा रही हूँ। ऐसा नहीं है कि सबसे पहले आया तो मेरा फेवरेट है, ऐसा नहीं है। हालांकि इन छः में से मेरा फेवरेट जो भी है वो मैं एंड ऑफ द वीडियो में आपको ज़रूर बताऊँगी, लेकिन आप भी मुझे नीचे लिखकर बताइएगा कि sunscreen का चयन करते समय आप किन किन फैक्टर्स का ख्याल रखते हैं, किन किन चीज़ों की वजह से आप sunscreen को खरीदते हैं, एंड ताकि जो नेक्स्ट सेट ऑफ ऑप्शंस मैं आपके लिए लेकर आऊँ उनमें जो sunscreen का चयन है वो करना मेरे लिए आसान हो जाए और हम दोनों के लिए बेनिफिशियल हो। तो please explain me in the comment section. हर एक sunscreen का डिटेल्ड कंसिस्टेंसी एंड एवरीथिंग मैं साइड स्क्रीन पर आपको दिखाऊंगी ताकि आप अच्छे से चयन कर सकें। मैंने स्वयं इसका एप्लीकेशन अपने स्किन पर किया है सभी sunscreens का, और वो मॉइस्चराइजेशन के बाद किया है, तो वो भी आप अगर हेल्प करे आपको तो मैं साइड में दिखा रही हूँ।
सो लेट्स स्टार्ट विद हमारे आज के विकल्प। सबसे पहला ऑप्शन जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये मैंने स्किन सीरीज में देखा कि मेरी ऑडियंस इतना सारा इस्तेमाल कर रही है और उस टाइम पे एक्चुअली उससे पहले मैं यूज़ कर चुकी थी। दैट इज़ एक्वालॉजिका का this is radiance plus dewy sunscreen. इसमें वाटरमेलन प्लस नाइसिनामाइड है। नाउ मैं इसके बारे में आपको, ये सबसे पहले इसलिए आया है क्योंकि सबसे सस्ता है, दैट इज़ थ्री नाइन्टी रुपीज़ का ये है। सारे के सारे विकल्प जो दिखा रही हूँ सभी पचास एम एल हैं एंड uh, इसका जो इंग्रेडिएंट uh, लिस्ट है इसमें हाइलुरोनिक एसिड लास्ट में है, यानी कि अगर आप moisturisation because of hyaluronic acid ढूंढ रहे हैं तो वो इसमें काफ़ी कम होने वाला है। अनदर थिंग, इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो इस तरह से है, बिल्कुल भी फ्लोई नहीं है, बहुत ही सॉफ्ट है, लोशन टाइप भी नहीं है, क्रीम टाइप भी नहीं है, जस्ट इन बिटवीन, और बहुत अच्छा एब्जॉर्प्शन है। बहुत आसानी से आपको मैं साइड में दिखा रही होंगी, आसानी से स्किन में एब्जॉर्ब हो जाता है। The only thing that actually मुझे परेशान कर रही थी वाज द स्मेल। फैमिली नीचे लिख कर बताइए अगर आपको ये लगता है तो, मतलब थ्रू आउट द एप्लीकेशन मैं मूवी बना रही होंगी क्यों मुझे स्मेल आ रही थी and I did not like it at all. या तो थोड़ी सी प्लेजेंट होती तो चलो फिर भी बेरेबल था, but I did not like it at all. However जब आप पूरी तरह से एब्जॉर्ब हो जाता है तब आपको स्मेल नहीं आती है, अदरवाइज जब तक थ्रू आउट द एप्लीकेशन इसकी स्मेल परसिस्टेंट थी, which I did not like. Now this is a hybrid sunscreen, यानी कि मिनरल प्लस केमिकल मिक्स है। तो अगर आप कोई ऐसे हैं जो कि हाइब्रिड के लिए कंफर्टेबल रहते हैं, this is the one. This is S P F fifty मैंने आपको बता दिया, और पी ए ट्रिपल प्लस है, ये फोर प्लस नहीं है, this is triple plus. So yes, this is something very very gentle, लगाने के बाद एकदम से एब्जॉर्ब हो जाती है, वाटर बेस्ड है, इस वजह से बहुत ही ज़्यादा you know पसीना आया तो गई, uh, किसी भी तरह से ऑयल आया फेस पे तो गई, आपने हल्का सा मुंह पोंछ लिया या धो लिया या वट एवर वाइप कर लिया तो गई। तो री एप्लीकेशन इज़ अ मस्ट, और काफ़ी स्मूथ है तो री एप्लीकेशन बुरा नहीं लगता, जल्दी जल्दी कर पाते हैं। सो दिस वाज एक्वालॉजिका का रेडियंस प्लस ड्यूई। sunscreen का option number two for this video would be Dot and Key का vitamin C plus E super bright sunscreen water light. Now this is S P F fifty P A triple plus, zero fragrance है ही नहीं, और इसकी कंसिस्टेंसी मैं आपको दिखाऊं लिटरली लिक्विड ही है, मतलब मैं साइड में भी दिखाई रही होंगी ऑब्वियसली, पर ये देखिए फ्लो कर रहा है। आई आई रियली लाइक जो वाटर बेस्ड होते हैं और इस तरह से होते हैं, क्योंकि ये आपको वेट नहीं करना, आपको कतई वेट नहीं करना कि भाई ये सूखेगा और फिर you know then you will go on the to the next step जो भी आप कर रहे हैं, तो वो चीज़ बिल्कुल भी नहीं थी। आई रियली रियली, मैंने अभी भी यही लगाया इसीलिए इसके ऊपर यही लगा लिया। So yes, this is really really light, बहुत जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है एंड फ्रेग्रेंस भी है, वो तो मैंने बता ही दिया है। And this is a mineral based sunscreen, तो अगर आप मिनरल बेस्ड sunscreen के लिए कंफर्टेबल हैं, this is the option. Four ninety five rupees का फिफ्टी एम एल आपको मिलता है। And this is active vitamin D receptors. U V B की जो प्रोटेक्शन होती है ना वो सनलाइट uh, को अंदर जाने ही नहीं देती है बिल्कुल भी, क्योंकि सनलाइट थोड़ी तो शरीर में चाहिए ना कि विटामिन डी सिंथेसाइज कर सके।
तो इसके जो रिसेप्टर्स हैं वो विटामिन डी को भी सिंथेसाइज होने देते हैं, which is great. So yes, this is it. Ingredients में टाइटेनियम डाइऑक्साइड काफ़ी ऊपर है, तो अच्छी कंसिस्टेंसी में है, अच्छी क्वांटिटी में है। Good sunscreen filter. हमारी विकल्प संख्या नंबर तीन is going to be Derma Co one percent hyaluronic sunscreen aqua gel. Now इसमें विटामिन ई है, इसमें हाइलुरोनिक एसिड है, फ्रेग्रेंस फ्री है। 50 एम एल ये जो है ये रुपीज़ फोर नाइन्टी नाइन का है। This is P A four plus which is great. U V A से आप प्रोटेक्टेड है कम्प्लीटली, वाटर बेस्ड है, everything is so good. This is a mineral based sunscreen. The only thing that actually bothered me, कोई स्मेल नहीं है, इजीली एब्जॉर्ब हो जाती है, काफ़ी कंफर्टेबल है, रीअप्लाई कर सकते हैं। इसकी कंसिस्टेंसी बिल्कुल क्रीम की तरह है, देखिए बिल्कुल क्रीम, जब आप लगाते हैं तो क्रीम की ही फीलिंग आती है और वैसा ही हाइड्रेशन मिलता है। सो इट्स ग्रेट. किसी भी चीज़ की कोई परेशानी नहीं थी except for one thing and that is इसके अंदर जो यूवी फिल्टर है टाइटेनियम डाइऑक्साइड, वो इंग्रेडिएंट लिस्ट में काफ़ी नीचे है, ऑलमोस्ट एंड में है, यानी कि क्वांटिटी काफ़ी कम है फिल्टर की। तो sunscreen में अगर फिल्टर्स इतना कम क्वांटिटी में होंगे, that is something that bothered me. Rest application wise cream बनाई है which is great. Four ninety nine rupees fifty M L is a good choice. विकल्प संख्या नंबर चार is going to be Cures. I am sorry for the flare, मैंने बहुत कोशिश की पर हट नहीं रहा है, तो मैं साइड में लेबल दिखा दूंगी। क्योर्स की ये जो sunscreen है, this is S P F fifty, U V A plus U V B दोनों से प्रोटेक्शन देता है। This is P A four plus which is great, free of oxybenzone and O M C with blue light protection as well. Screen से जो रेडिएशन आती है उससे भी प्रोटेक्ट करता है। ऑल skin type के लिए सूटेबल है, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है and fragrance free, non comedogenic, मतलब हर possible good thing is there in this sunscreen. The only thing is this is tinted. तो अगर आप टिंटेड sunscreen के लिए कंफर्टेबल हैं, मैं पहले भी आपके साथ टिंटेड sunscreen के ऑप्शन शेयर कर चुकी हूँ जो मुझे पसंद है, एंड माई नेक्स्ट फेवरेट आजकल इज दिस वन. तो not the favourite out of the six, but yes it is also favourite. तो ये ऐसा कंसिस्टेंसी है, लिटरली टिंटेड है तो इस तरह का एप्लीकेशन है। साइड में मैं आपको अपने शक्ल पे एप्लीकेशन करके दिखा रही होंगी। दो इट इज़ जेल बेस्ड है तो ये ऐसा, लेकिन इसका ये देखिए लिटरली फाउंडेशन टाइप लुक आता है इसका, लेकिन जब एब्जॉर्ब हो जाता है it becomes one with your skin, literally invisible हो जाता है। Though you keep on applying it whatever, तो आप देखिए देयर इज नो डिफरेंस, ये आपकी स्किन का पार्ट बन जाता है। टिंटेड है लेकिन it really really works as an invisible sunscreen. So I am loving it, I am loving it. और इसमें कुछ भी ऐसा नहीं था जो मैं नेगेटिव पॉइंट आउट कर सकूं, because I have to be neutral. मैं उनकी तारीफ़ें भी और उनकी बुराई भी दोनों सिमिलर सिमिलरली देख रही हूँ ताकि एक बिल्कुल ही न्यूट्रल जजमेंट दे सकूँ। So I am loving it, it all things good is this sunscreen. So yeah अगर टिंटेड sunscreen के लिए कंफर्टेबल है तो this is the one. Four ninety nine, this is a mineral plus chemical based sunscreen, तो हाइब्रिड है and a very good choice to go with. अब जो दो विकल्प मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, एक केमिकल बेस्ड है, एक मिनरल बेस्ड है, एक पी ए ट्रिपल प्लस है, एक पी ए फोर प्लस है।
दोनों ही हज़ार रुपये से ज़्यादा की हैं, लेकिन मैं ऑप्शन दे रही हूँ जो लोग बाकी चीज़ों में इन्वेस्ट ना करके sunscreen में ज़्यादा इन्वेस्ट करते हैं वो इनको अवेल कर सकते हैं। मैंने दोनों ट्राई किए हैं, दोनों के प्रॉज एंड कॉन्स मैं यहाँ डिस्कस करने वाली हूँ। क्योंकि प्राइस में कम है इसलिए ये पहले आ रहा है, दैट इज़ बेयरली ऑन। ये डर्मेटिका का प्रोडक्ट है and it is my favourite. I mean इन छयों में नहीं, लेकिन हाँ आई लाइक दिस प्रोडक्ट। आप बोलेंगे हर पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए मैं ऐसा बोल रही हूँ क्योंकि ये छः के छः विकल्प काफ़ी अच्छे हैं। अगर मुझे रीपर्चेज करने के लिए कहा जाए तो शायद मैं कर लूँ, ऐसे ये विकल्प हैं फॉर श्योर। तो बेयरली ऑन जो है ये अगर आप किसी डर्मेट के पास जाकर लेते हैं तो आपको ज़्यादा बेटर अवेलेबिलिटी इसकी हो जाती है। अमेज़ॉन पे ये थाउजेंड ट्वेंटी का आपको अवेलेबल हो जाता है। इनकी अपनी साइट से आप लेते हैं तो थाउजेंड एट्टी का आपको मिलता है। एंड दिस इज़ अमेजिंग। ये वाटर बेस्ड है, आपने बहुत सारी वीडियोस में मुझे इसको लगाते हुए देखा है। दिस इज़ लिटरली, आप देखिए, वाटर बेस्ड sunscreen, मतलब बहुत ही कमाल की। और ये बहुत अच्छा सा एक ड्यूई टेक्सचर आपकी स्किन को देता है। इनविजिबल sunscreen है, गायब हो जाती है आपकी स्किन से, इसको कोई लेना देना नहीं है। अभी तो मैंने बहुत सारी sunscreen एक ही जगह पे लगा दी है, लेकिन नो वाइट कास्ट, वाटर है। जब ये एब्जॉर्ब हो जाती है ना, आप ऐसा लगता है आपने कुछ करा ही नहीं है। It's perfectly your natural skin. नाम के हिसाब से बेयरली ऑन, लगता ही नहीं है कि ऑन है आपकी त्वचा पर। The only factor is obviously the price, तो आपको थोड़ा सा थॉटफुली यूज़ करना पड़ता है क्योंकि sunscreen तो रोज़ यूज़ हो रहा है। तो कभी मैं मैं ब्लेंड करती रहती हूँ, कभी ये कभी कोई और एंड सो ऑन, ताकि लंबा चल जाए। So yes, this is something I really love. अगर मैं घर पर ही हूँ and I am not doing anything, this is what I am wearing on my face. Also this is a mineral based sunscreen जो कि पी ए ट्रिपल प्लस है। ये अल्ट्रा लाइट है, क्विक एब्जॉर्बिंग है, इनविजिबल है, ऑल skin type के लिए है, एंटीऑक्सीडेंट्स को रखता है। सब कुछ सच है, सब कुछ सच है। I like it, that's why you should give it a try और फिर डिसाइड कीजिए whether you want it और not. Last for the video, obviously not the least but the most expensive of all six, is Innisfree का no sebum sunscreen. This is tone up sunscreen E X. अब ये है ग्यारह सौ रुपये की, fifty M L again, and this is मतलब what should I say, excellent sunscreen, no doubt. मतलब इसको लगा लिया तो भूल जाओ, आप धूप में जाके डांस करो, कोई टेंशन नहीं है। The only thing is it's very heavy, it's very very heavy. और इसका जो वाइट कास्ट है, दो दो it's not a white cast, जब आप इसको अप्लाई करते हैं ना, वो धीरे धीरे आपकी स्किन में ब्लेंड हो जाता है। मैं आपको साइड में दिखाऊंगी, इट वाज कंप्लीटली, मुझे लगा मैं फंस गई हूँ sunscreen में। मैंने बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया था। आप बहुत थोड़ा सा इस्तेमाल करेंगे और जेंटली इसको मसाज करेंगे तो ये न्यूट्रलाइज हो जाता है। हाउएवर, मैंने क्योंकि क्वांटिटी ज़्यादा ली थी, अच्छे से ब्लेंड किया, वेट भी किया, उसके बावजूद मेरी स्किन और मेरे कान की स्किन टोन में बहुत डिफरेंस हो गया था। मैं आपको साइड में दिखा रही होंगी। So that was really funny for me. ये उनके लिए काफ़ी सूटेबल है जो ऑलरेडी बहुत फेयर हैं, मतलब बहुत ज़्यादा फेयर हैं। This one is for you.
और जो बहुत फेयर लोग होते हैं उनके लिए तो sunscreen is a must, is a must. आप मतलब यू हैव नो चॉइस, तो आपको एस पी एफ 50 और अच्छी sunscreen में डेफिनेटली इन्वेस्ट करना चाहिए। This is P A four plus and ये जो है ये केमिकल बेस्ड sunscreen है। तो अगर आप केमिकल बेस्ड sunscreen के लिए कंफर्टेबल हैं कि once in a while you can use it, आप इसको डेफिनेटली ट्राई कीजिए। बहुत अच्छा प्रोटेक्शन है, लेकिन बहुत बल्की है, मतलब यू लिटरली यू नो कि आपने sunscreen पहना हुआ है। कुछ sunscreen ऐसी है ना जितनी भी मैंने दिखाई है, आपने लगाया और आप भूल जाते हैं क्या कुछ है स्किन पे, जैसे करा है स्किन केयर वैसे ही है। इसको लगाने के बाद आप भूल नहीं सकते आपने sunscreen लगाई है, because it you feel it on your skin, it's that heavy. Also जब आप वॉश करेंगे इट इज़ लिटरली लाइक आपने फाउंडेशन लगाया हुआ है, ये नॉर्मली नहीं जाता, आपको अच्छे से फेस वॉश करना पड़ता है तभी ये जाता है, तभी ये केमिकल बेस्ड और काफ़ी स्ट्रॉन्ग sunscreen है। तो yes, this is the review for this Innisfree, very good product. Obviously बहुत अच्छे इंग्रेडिएंट्स हैं, लेकिन it's too bulky for me, तो मैंने इसको सिर्फ अभी तक 2 या 3 बार यूज़ किया, इससे ज़्यादा मैंने यूज़ नहीं किया और पता नहीं कब तक मैं यूज़ कर पाऊँगी इसको। So this was my review about it. तो ये थे वो 6 sunscreen के विकल्प जो मैं आपको देना चाहती थी, जो आई एम श्योर कि आपको कुछ ना कुछ यहाँ से सीखने अवश्य मिला होगा, कुछ जानकारी मिली होगी जो कि आपके नेक्स्ट डिसीजन में आपको हेल्प करेगा। नाउ अगर अब आप मुझसे पूछे कि इन 6 में से मेरा फेवरेट कौन है, तो out of all the factors जो मैंने यहाँ डिस्कस किए हैं, हर किसी का प्रॉज कॉन्स ये वो सो ढंग से जांचने के बाद मेरा फेवरेट बना है डॉट एंड की। जी हाँ, और ये जो है आपको आसानी से 495 का मिल जाता है विद इन 500 rupees. So yes, this is a great option. और क्योंकि लिक्विड कंसिस्टेंसी में है तो आप थोड़ा सा भी लगाते हो तो literally your entire face is covered. So लंबा चलेगा, it is like liquid consistency, लेकिन बहुत अच्छी पैकेजिंग भी है, ऐसा नहीं है कि यू नो गिर रहा है या निकालते टाइम कुछ इधर उधर हो रहा है। So this is my favourite of all these 6 विकल्प। आप मुझे नीचे लिखकर बताइए कि आपके लिए ये रिव्यू कैसा रहा, कौन सा वाला आपका फेवरेट है, क्यों फेवरेट है, एंड ताकि फैमिली के बाकी लोगों को भी पता चले। अगर मेरी वीडियोस आपको पसंद आती हैं तो प्लीज़ मुझे नीचे बताया कीजिए और लाइक करना मत भूला कीजिए, please, it's very important. I will see you all in the next one with something magical. Till then take really good care of yourself और जानिए, हमेशा जान के रखिए, अ, इस चीज़ को आपको पता होना चाहिए that I love you. Take care.